इंतिजार की इंतिहा किसे कहते हैं वो हमीरपुर के लोगों से सुनिये सुनिये किस तरह से सालों का समय बीच जाने के बाद भी गाउं धरोग में लोगों को पकी सड़क बनने का इंतिजार है सर्समस्या है कि अब देखो देश को अजाद हुए भी 75 शाल हुए 75 भी बरसकांट भी मिना ली इसके बाद भी हमारे जो एक दो गाउं हैं इनके बीच में अभी तक भी सड़का बाव है और हम लोगों ने पड़ी कोसिस करके भी इसका जितने भी काम किया लोगों से गिफ्टीड भी करवादी डिपार्टमेंट के नाम पे और कुछ लोगों की बची यब भी हम करवा रहे हैं गाउं बाले पूरा साथ दे रहे हैं यहां बुजर्गों ने अपना पूरा जीवन बता दिया लेकिन बदलाव के बयार अब तक यहां नहीं पहुँच पाई की हालत खराब है फर्स्टेड ने मिल रहा है कुछी को और कई मर गए हमारे गाउं के तो बहुत ज़्याद मर गया है ग्रामीड कह रहे हैं कि इस सड़क के बनने से ऐसा लिंक रोड तयार हो सकता है जो कि लोगों के सफर को आसान बना देगा लेकिन ग्रामीडों का इस सपना का पूरा होगा यह कहपाना मुश्किल है अगर यह रोड बन जाता है तो इस रोड का आगे 200 मीटर आगे जाकर के बालू आता है बालू वाले तयार बैठे हैं कि अगर आप रोड के इन भी कम्पिल्टी करेंगे तो हम बालू में उसको टच कर देंगे अगर बालू रोड से टच हो जाता है तो यह बहुत बड़ी ऊपर के एरिये के लिए सब के लिए बहुत सुविदा अमेरपूर जाने के लिए बोटा जाने के लिए और लंबूर जाने के लिए तो काफी मतलब बहुत अच्छा लिंक रोड बने गए ग्राम पंचाज प्रधान चंदरशेकर ने भी बताया कि कैसे ये इलाका प्रसाशन की अंदेखी का शिकार हो रहा है और लोगों द्वारा सड़क के लिए समीन देने के बाद भी लोगों को सड़क सुविधा नहीं मिलता रही है कि अच्छा पाती या पिछेंट को या मुदादय भीजे नहीं हम कर सकते हैं तीन चार शड़कों की मारी बहुत ज़दा अपने प्रॉल्म है दिबार्टमेंट भी को इतना खास टेर नहीं किया क्रीव एक सान काले कुछ इसका काम लगाया था तो क्रीव क्रीव चार्सो मिटर तक इसके धंगे डूबे कंप्लीट हो चुके हैं विकास की रफ्तार में कोई पीछी ना चूटे इसका ख्याल रखने के जिम्मदारी साशन प्रसाशन की होती है ऐसे में लोगों की गुहार प्रसाशन को कब तक सुनाई देगी ये देखना होगा सूरे समाचार के लिए हमेरपुर से जस्वीर कुमार की रिपोर्ट